दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम हफ्ते की बात में आपका स्वागत है। और हफ्ते की बात की सबसे बड़ी जो कहानी है वो सब आप उससे परिचित हैं, तो मैं कहानी रिपीट नहीं करूंगा। और वो कहानी है Uttar Pradesh की एनकाउंटर कथा। तो ये जो एनकाउंटर कथा है विकास दुबे नाम के बड़े कुख्यात किस्म के अपराधी की, हम इसकी पूरी कहानी आपको नहीं बताने जा रहे हैं, वो सब आपने पढ़ा है, आपने सब देखा है, आपने सब सुना है, टेलीविज़न चैनल पर आपने सुना है, अखबारों में पढ़ा है। पहला सवाल मेरा है, पहला जो मुद्दा है कि आखिर विकास दुबे का जो एनकाउंटर है, विकास दुबे के साथ जो मुठभेड़ की कहानी बताई गई है, उसमें न जाने कितने घटनाक्रम, अगर आप देखिए कि वो दो और तीन जुलाई को उसका आ, वो घटना होती है उसके गांव पर, उसके बाद वो अंतर्ध्यान हो जाता है आठ पुलिस वालों को मारने के बाद, इंक्लूडिंग वन डिप्टी एसपी। और अचानक अंतर्ध्यान होने के बाद वो उसको बताया जाता है कि वो महाकाल मंदिर उज्जैन में पहुंच गया। कैसे पहुंच गया छः सात सौ किलोमीटर दूर, ये भी एक कहानी है। एक ऐसा रहस्य है जो मैं समझता हूं कि फिल्मों में ऐसा रहस्य बुना जाता है, लेकिन उसकी कोई, उसका कोई जवाब नहीं है किसी के पास, कोई उसका, उसकी छानबीन नहीं है, कोई उसकी पड़ताल नहीं है। लेकिन हम उसमें भी नहीं जाएंगे। हमारा आज इमीडिएट जो, जो सवाल है कि विकास दुबे जिन परिस्थितियों में दस जुलाई की सुबह कानपुर में मारा गया, क्योंकि पुलिस का कहना है कि उसको मारना पड़ा क्योंकि वो मार रहा था पुलिस वालों को, वो भाग गया था, वो हथियार लेकर पुलिस वालों को, उनका हथियार लेकर वो भागा और कीचड़ की तरफ गया और उस, आ, उन हथियारों से वो हमला करना चाहता था। इसी बीच में पुलिस ने बचाव में उस पर गोलियां चलाई या उसको, आ, उसको मारा या पीटा, जो भी किया, और वो इस तरह उसकी अस्पताल में मौत हो गई। हालांकि अस्पताल के बारे में कहा जा रहा है कि वहाँ वो जब पहुंचा तो उसकी मौत हो चुकी थी। बहरहाल ये सारी जो कथाएं हैं वो अखबारों में छपी हैं। हमारा मुख्य सवाल आज का है कि विकास दुबे अगर इस तरह न मारा गया होता तो Uttar Pradesh की कानून व्यवस्था को, समाज व्यवस्था को, वहाँ की सियासत को, वहाँ की अवाम को, वहाँ के शांति और अमन चैन को कितना अचीव होता। विकास दुबे के जिंदा रहते हुए उत्तर प्रदेश शासन को, उत्तर प्रदेश की पुलिस को, हमारी न्याय व्यवस्था को और संपूर्ण समाज व्यवस्था को क्या कुछ मिलता, क्या कुछ हासिल होता? क्या विकास दुबे के जरिए अगर उसको न्याय दंड दिया हो गया होता, अगर न्याय व्यवस्था ने उसको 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 अंजाम तक उसके पहुंचाया होता जहां उसको पहुंचना चाहिए, तो वो जो प्रक्रिया होती, उसमें जो पड़ताल होती, छानबीन होती, गवाही होती, तमाम रिपोर्ट्स आती, उसके बयान होते, उसके गुर्गों के बयान होते, पुलिस के बयान होते, अगर जरूरत पड़ी तो राजनेताओं के बयान आते, क्योंकि आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं कि वो अमुक पार्टी से जुड़ा था, कोई कह रहा है कि अमुक पार्टी से जुड़ा था। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जिसकी सरकार होती थी उसी सरकार में बैठे बहुत सारे बड़े नेताओं का उसको संरक्षण मिल जाता था। तो आखिर उसके जिंदा रहने से किसको घाटा था और उसके मरने के बाद किसको सुकून मिला है, किन लोगों को सुकून मिला है? क्या विकास दुबे को अपने देश की न्यायिक प्रक्रिया, कानून व्यवस्था की प्रक्रिया, हमारी जो पुलिसिंग है, हमारी जो संपूर्ण अपराध और दंड की व्यवस्था है, क्या उसके हवाले करना ज्यादा बेहतर ना होता? अगर वो आपराधिक हमले भी कर रहा था, वो तो हमले ऑलरेडी पुलिस पर कर चुका था, आठ आठ लोगों की हत्या कर चुका था, लेकिन क्या पुलिस का एक बेहतरीन रोल या उसकी बेहतरीन परफॉर्मेंस सामने न आती अगर उसको हर चंद, हर कोशिश के बाद के बाद उसको बचाया गया होता और उसको एक प्रक्रिया के तहत अपराध की संपूर्ण जो जो एक ताना बाना उसके अपराध का है उसको उजागर किया गया होता? अगर अपराध और सियासत के रिश्ते होते हैं कुछ, जैसा कि बार बार कहा जाता है अपने देश में कि अपने देश में अपराध और अपराधियों को संरक्षण मिलता है, कभी प्रशासन का, कभी राजनीति का, तो क्या यह बेहतर ना होता कि हमारे देश के, हमारे समाज के, हमारे प्रदेश के जो ओहदेदार हैं, जो जिम्मेदार हैं, वो विकास दुबे की हर कीमत पर रक्षा करते, रक्षा याद कीजिए, उस खूंखार अपराधी की रक्षा करते ताकि उसको न्याय की प्रक्रिया से गुजारा जाए, पड़ताल की प्रक्रिया से गुजारा जाए और उन तमाम चेहरों को बेनकाब किया जाए जो विकास दुबे जैसे खूंखार लोगों को पैदा करते हैं, जो विकास दुबे जैसी आपराधिक प्रक्रिया की असल कहानी लिखते हैं, असल स्क्रिप्ट लिखते हैं।
आमतौर पे माना जाता है कि जो खूंखार अपराधी होते हैं वो बहुत शार्प होते हैं, उनके पास बहुत दिमाग होता है, लेकिन ये ऐसा बेदिमाग आदमी, एक ऐसा ज़ाहिल आदमी, एक ऐसा ज़ाहिल अपराधी जो शातिर अपराधी होने के बावजूद जिसके पास दिमाग नाम की कोई चीज़ नहीं थी, अदरवाइज वो पुलिस पर इस तरह हमला नहीं करता। इस देश में अगर अगर अपराधी किसी से डरते हैं तो वो पुलिस से डरते हैं, लेकिन ये खूंखार अपराधी पुलिस से भी नहीं डरा। ये अद्भुत कहानी है। इसके पीछे बहुत सारी बातें सामने आई हैं कि कैसे पुलिस के लोगों ने ही उसको इन्फॉर्म कर दिया था कि तुम्हारे यहाँ दबिश होने जा रही है, तुमको पकड़ने के लिए पुलिस जा रही है। क्या बताया था? अब ये सारे राज दफन। उसको महाकाल तक ले जाने में किन लोगों ने सहयोग किया? सारे राज दफन। पिछले 10 सालों से 15 सालों से उसे कौन बचा रहा था? सारे राज दफन। और तो और भारतीय जनता पार्टी के एक राज्य मंत्री समतुल्य नेता को आज से दसियों साल पहले, पंद्रहों साल पहले आखिर जब उसने उनकी हत्या कराई थी थाने में, वो राज क्या था? कौन लोग उसके पीछे थे हत्या कराने के? ये सारे राज दफन। दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल है कि क्या हम अपने समाज में कानून व्यवस्था की हालत को बेहतर करने के लिए ये ठोंक शास्त्र का उपयोग कर सकते हैं? ठोंक शास्त्र आप समझ रहे हैं ना, हमारे देश के कई क्षेत्रों में जो राजनेता हैं सत्तारूढ़ दल के या जो भी सत्ता में आता है, वो कई बार ठोंकने की बात करता है। कई बार वो कहता है कि आ, जो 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 ठीक से नहीं रहेंगे वो या तो जेल में रहेंगे या तो यमराज के यहाँ जाएंगे। तो ये सब बातें जो करने वाले लोग हैं, क्या उनको ये समझ में आता है कि वो कितने सारे लोगों को जेल भेजेंगे, कितने सारे लोगों को यमराज के यहाँ भेजेंगे, और क्या यमराज के यहाँ भेजकर वो कानून और व्यवस्था का पालन करेंगे? देखिए, समाज में अपराध, समाज में अव्यवस्था, समाज में अशांति कानून के जरिए ही लाई जा सकती है। कानून के बगैर हमने नहीं देखा है कि पूरी दुनिया में कहीं भी शांति आई है, कहीं भी किसी बेहतर मानवीय तरीके से ही एक मनुष्योचित समाज बनाया जा सका है। अब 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 ये बताइए कि रूल ऑफ लॉ हमारे देश में जब रहा है और जब भी रूल ऑफ लॉ को महत्व मिला है, हमने बेहतर परफॉर्म किया है। इसके कई उदाहरण हम आपको दे सकते हैं। हम इसी विषय पर बात करेंगे। Uttar Pradesh में लंबे समय तक पदस्थापित रहे, वहाँ काम कर चुके भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस के एक वरिष्ठ अधिकारी जो रिटायर्ड हैं, वीके शेखर साहब, कई जिलों में वो एसएसपी रहे हैं, डीआईजी रहे हैं। शेखर साहब, हम आपसे बहुत संक्षेप में ये जानना चाहेंगे कि आपका क्या अनुभव है, क्या अपराधियों को, असामाजिक तत्वों को आ, आ, ठोंकने से, यानी उनको उनका एनकाउंटर करने से, क्योंकि कहा जाता है कि अनेक प्रदेश ऐसे हैं देश के जहां पर बाकायदे ड्यूटी बांटी जाती है लोगों की कि कितने इनकाउंटर्स आपको करने हैं, तो क्या इनकाउंटर, इंटेंडेड इनकाउंटर से क्या हाँ, कानून व्यवस्था की स्थिति संभाली जा सकती है? समाज में क्या शांति व्यवस्था लाई जा सकती है? अपराध को क्या समूल नष्ट किया जा सकता है?
उर्मिलेश जी, भारत में रूल ऑफ लॉ की व्यवस्था है। इस व्यवस्था में सभी व्यक्ति व सभी संस्थाएँ कानून के अधीन होती हैं और कानून की निगाह में सभी समान होते हैं। सभी व्यक्तियों, सभी संस्थाओं को कानून का सम्मान करना होता है और कानून की प्रक्रियाओं का पालन करना होता है। मेरा दृढ़ विश्वास है कि हमारे देश का कानून सक्षम है सभी तरह की समस्याओं से निपटने के लिए और अपराध को नियंत्रित करने के लिए। दिक्कत तब आती है जब कानून की प्रक्रियाओं का ढंग से पालन नहीं किया जाता है, समय से पालन नहीं किया जाता है और निष्पक्ष ढंग से पालन नहीं किया जाता है, तभी अपराध बढ़ते हैं। जहाँ तक फर्जी एनकाउंटर का सवाल है, मेरा स्पष्ट मानना है कि एनकाउंटर हो जाते हैं, एनकाउंटर्स किए नहीं जाते और जो एनकाउंटर किए जाते हैं वो सब के सब फर्जी होते हैं। और मेरा ये भी मानना है कि कभी भी फर्जी एनकाउंटर से अपराध को नियंत्रित करने में सफलता नहीं मिली है।
आ, मैं समझता हूं कि शेखर साहब की बातों में दम है और एक पुलिस अधिकारी अगर ये कह रहे हैं कि किसी भी कीमत पर कानून व्यवस्था को बेहतर नहीं बनाया जा सकता है, इस तरह के तौर तरीके आजमाकर जो गैर कानूनी हैं, जो रूल ऑफ लॉ के अधीन नहीं आते हैं। दोस्तों, रूल ऑफ लॉ के अलावा मैं मानता हूं कि रोल ऑफ लॉ भी होना चाहिए। अगर बहुत सारे लोग कहते हैं कि साहब अपने देश में अपराधियों को, को लेकर, अपराध को लेकर कानून ठीक से काम नहीं करता है, अदालतें त्वरित कार्रवाई नहीं करती हैं, अदालतों में पेंडिंग मामले रह जाते हैं, अदालतों में कई बार न्याय नहीं होता है। दोस्तों, मैं बार-बार कहता हूं कि ये रोल ऑफ लॉ का मसला है। पूरे समाज के जितने घटक हैं, हमारी राजनीतिक व्यवस्था के, हमारी समाज व्यवस्था के, हमारी नौकरशाही के, उनको समग्र दूर कर ठीक करने की ज़रूरत है। हम आपसे बिल्कुल अंत में दो तीन सवाल आपके सामने रखकर, दो तीन इश्यूज आपके सामने रखकर अपनी बात खत्म करते हैं। पहली बात कि क्या विकास दुबे के इस अंत के बाद कोई विकास दुबे नहीं होगा? क्या Uttar Pradesh में चौतरफा शांति छा जाएगी? क्या विकास दुबे जिस पृष्ठभूमि में, जिस जमीन के तहत पैदा हुआ, जिस जमीन में वो पैदा हुआ, जमीन का मतलब मेरा कानपुर की जमीन नहीं है, मेरा मतलब है कि जो सामाजिक राजनीतिक जमीन है जिस पर उसकी पैदाइश हुई, उस जैसे अपराधी को पनपने का मौका मिला, इतने वर्षों तक प्रोटेक्ट किया गया, हत्याएं करता गया, तमाम तरह के अनाचार, दुराचार, व्यभिचार करता गया और फिर भी तीसियों साल, पच्चीसियों साल से वो लगातार उसकी, उसकी आपराधिक दुनिया आ, आ, फल फूलती फलती फूलती रही। आखिर वो राज जो दफन है उनका क्या हो गया? वो कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सब कुछ राज दफन करने के लिए किया गया है? और बिल्कुल अंत में चलते चलते दोस्तों, हम यह भी आपसे, आपसे सवाल करना चाहे, चाहते हैं कि जो लोग टेलीविज़न के जरिए, अखबार के जरिए या अपने दुष्प्रचार के जरिए जो लोग पूरे समाज को भेड़ बकरी की तरह हाँकना चाहते हैं, कि अपने समाज को अपराध मुक्त तभी बना सकते हैं जब हम लोगों को इनकाउंटर करें, लोगों को मार डालें, लोगों को हम गैर कानूनी ढंग से आ, उनका अंत करें। दोस्तों, हम आपको याद दिलाना चाहेंगे कि इसी मुल्क में अब आप कह सकते हैं कि नहीं, अपराधियों को मारना ठीक है, लेकिन हम आपसे बताते हैं कि अपराधियों को मारने के नाम पर सभ्य, सज्जन, शालीन और समझदार लोगों को भी मारा जा सकता है और मारा गया है। अपने देश में असंख्य लोगों को मारा गया है, बेगुनाहों को मारा गया है जिन्होंने कुछ भी नहीं किया। आप देखिए इमरजेंसी में राजन का क्या केस था, कालीकट इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रतिभाशाली छात्र को उठाया गया और ख़त्म कर दिया गया, उसका नाम निशान मिट, मिटा दिया गया। ये पुलिस ने किया, ये सब कुछ बाद में सामने आ गया। तो दोस्तों, हम एक उदाहरण आप, आपके सामने हमने दिए, हम आपके सामने असंख्य उदाहरण दे सकते हैं। मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, उत्तर प्रदेश, बिहार, न जाने कितने जगहों से आपको उदाहरण हम दे सकते हैं। हमारे पास ज़्यादा वक्त चूंकि इस कार्यक्रम का नहीं है, इसलिए मेरा ये मानना है दोस्तों कि दुनिया का कोई भी सभ्य देश, कोई भी सु-, सुसंस्कृत देश, कोई भी आज़ाद लोकतांत्रिक मुल्क जिसे कहा जाता है कि वो समृद्धि और सुशासन के लिए बहुत आगे आया है, यूरोप के मुल्क हों चाहे कोई भी हो, मुठभेड़ों से कहीं अपराध खत्म नहीं हुआ है। मुठभेड़ होती है और मुठभेड़ की संस्कृति और मजबूत होती है। तो इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।